Hello friends, मैं हूं आपका FactBhai. और क्या आप जानते हैं कि 2000 रुपए से करोड़ों का बिजनेस खड़ा करने के बावजूद भरी भीड़ में आखिर क्यों लोगों ने sahara कंपनी के subrata roy की ऐसी हालत कर दी थी? पर अगर आप इस पिक्चर को देखकर हैरान हो तो बता दूं कि सिर्फ इनका मुंह ही काला नहीं हुआ, बल्कि इन्हें दो वक्त की रोटी भी सलाखों के पीछे तोड़नी पड़ी थी। लेकिन ये इकलौते ऐसे बिलियनियर नहीं है जिन्हें गरीबी की चादर ओढ़नी पड़ी थी, क्योंकि इससे भी बदतर हाल हुआ है kingfisher के मालिक का, जिन्हें उनके ही करोड़ों के आशियाने से निकालकर सड़क पर लापटका था। अगर आपको याद ना हो तो मैं बता दूं, ये वही हैं जिन्होंने बस दो सालों में अपनी कंपनी को अंतरराष्ट्रीय बुलंदियों पर पहुंचाया था। इन्हें तो हम भगोड़े के नाम से जानते हैं, लेकिन आप उनको क्या कहेंगे जिसने अपने 140 साल पुराने कॉफी बिजनेस को 25,000 करोड़ रुपए का टर्नओवर दिया था। फिर भी आखिर क्यों एक नदी में कूदकर उसने अपनी जान दे दी थी? आइए जानते हैं in our videos title Indian billionaires who are now broke. Number one, Sahara. चलिए शुरुआत करते हैं उस कंपनी के मालिक से जिसने 2000 रुपए से 20,000 करोड़ रुपए का सफर तय किया था। पर कौन जानता था कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब उसके हाथ हथकड़ियों में जकड़ जाएंगे। अगर आप नहीं समझे कि यहाँ किसकी बात हो रही है तो मैं बात कर रहा हूँ sahara ग्रुप और उसके मालिक subrata roy की, जिसने खुद ही खुद को सरेंडर किया था। पर उसे ऐसा क्यों करना पड़ा, ये जानने के लिए हमें उसकी शुरुआत, शोहरत और सक्सेस को समझना होगा। दरअसल 1978 में चिट फंड और 2000 रुपए की मामूली रकम के साथ sahara ग्रुप शुरू करने वाले सुब्रतो ने अपने 2000 रुपए को तरक्की कर sahara इंडिया परिवार में तब्दील कर दिया था और कंपनी के इसी ग्रोथ ने उसके चेयरमैन को छह सौ बयासी बिलियन रुपीस का मालिक बना दिया। हालांकि sahara की सुर्खियों में छाए रहने की वजह सिर्फ कमाई ही नहीं बल्कि रॉय की रंग बिरंगी जिंदगी भी थी, जिसे 2013 में पुलिस कस्टडी में लिया गया था, क्योंकि 2010 में सिक्योरिटी और एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया यानी सेबी के इन्वेस्टिगेटर्स को यह पता चला था कि sahara का इंडियन रियल एस्टेट कॉर्पोरेशन और Sahara housing investment corporation illegal bond के पैसों से लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। इसके कारण सेबी ने सभी प्रमोटर्स और डायरेक्टर्स को किसी भी तरह का बिजनेस या ट्रेड करने से रिस्ट्रिक्ट कर दिया था। ये मामला ऐसे ही चलता रहा और फिर दो साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया कि sahara को 24,000 करोड़ रुपए विद 15% इंटरेस्ट अपने सभी इन्वेस्टर्स को रिटर्न करने होंगे। इस केस के बाद sahara का नाम मार्केट में पूरी तरह से खराब हो गया और उसकी इसी हालत पे तरस खाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने sahara को पैसे लौटाने के लिए तीन इंस्टॉलमेंट की इजाजत दी, जिसमें से पहला 5120 करोड़ रुपए का इंस्टॉलमेंट कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को लौटा भी दिया था, लेकिन अपनी 10,000 करोड़ रुपए की आखिरी दो इंस्टॉलमेंट पे करने में sahara फेल हो गया, जिसका अंदाजा लोगों को था, क्योंकि subrata roy के हर रोज सुर्खियों में रहने के बाद बस लोगों को हाँ या ना में से एक का चुनाव करना था। उसी तरह जिस तरह आज मैं और आप ना जाने कितनी ही बातों का ऐसे ही चुनाव करते हैं, क्योंकि सही होना किसे पसंद नहीं आता और इससे आपकी नॉलेज और बढ़े तो सोने पे सुहागा है ना, जिसके लिए सबक सिखाते हुए as a result supreme court से परमिशन मिलने पर सेबी ने रॉय के साथ साथ उसके तीन डायरेक्टर्स के अकाउंट और प्रॉपर्टीज को जब्त करते हुए उनके कंट्री से बाहर जाने पर रोक लगा दी। इसके बाद जब 2014 में कोर्ट ने रॉय को अपीयर होने का ऑर्डर दिया, तब वो कोर्ट नहीं पहुंचे और as a result non bailable warrant जारी हो गया। इसी वारंट और अपने नाम की मिट्टी में मिल जाने के बाद फाइनली subrata roy ने 28 फरवरी 2014 में लखनऊ पुलिस को सरेंडर कर दिया। इनकी इसी रियल कहानी पर नेटफ्लिक्स ने बैड बॉय बिलियनियर्स की रियल कहानी भी लिखी थी। Number 2, satyam computers. आपने अमेरिका के bill gates के बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है हमारे इंडिया में एक ऐसा इंसान था जिसकी कामयाबी ने उसे आंध्र प्रदेश के bill gates का टाइटल दिलवाया था। जी हाँ, पर वो कहते हैं ना, सच को कितना भी छुपा लो वो सामने आ ही जाता है। और कुछ ऐसे ही हुआ bill gates कहलाने वाले रामालिंगा राजू के साथ, जब उनके काले सच ने उन्हें 7 साल के लिए सलाखों के पीछे भेज दिया। लेकिन क्या था उनका काला सच? वेल, रामालिंगा की कहानी 1987 में शुरू होती है, जब बिना किसी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के वो अपने भाई dvs raju से इंस्पायर होकर उन्होंने सिकंदराबाद में सत्यम कंप्यूटर सर्विस शुरू की और सिर्फ 23 एम्प्लॉइज के साथ शुरू की इस कंपनी को रामालिंगा ने 53,000 एम्प्लॉइज और 5 कंपनीज एज कस्टमर की बुलंदी पर पहुंचा दिया। यही नहीं, इस कंपनी की टोटल वर्थ 2008 में 10,000 करोड़ रुपए से ज्यादा हो चुकी थी। पर कामयाबी की ये बुलंदी रामालिंगा के सर पर ऐसे सवार हुई कि उन्होंने ज्यादा प्रॉफिट दिखाने के लिए अपने फंड्स की हेराफेरी शुरू कर दी। लेकिन ये हेराफेरी 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस आने पर रामालिंगा के लिए इतनी भारी पड़ी कि पहले तो उन्हें 7 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी का सच सबके सामने लाते हुए अपनी पोजीशन से रिजाइन करना पड़ा। और बात यहीं खत्म नहीं हुई, क्योंकि 2013 में टेक mahindra ने satyam computers को खरीदकर उसके भूले हुए इतिहास को हमेशा हमेशा के लिए मिटाने की खातिर उसका नाम mahindra सत्यम रख दिया। लेकिन रामालिंगा की धोखाधड़ी के काले सच का खुलासा होने के बाद उन्हें असल सजा 2015 में मिली, जब उनके भाई और 7 पार्टनर्स के साथ उन्हें 7 सालों के लिए सलाखों के पीछे डाल दिया गया। पर अब जेल में इनके स्कैम से लोगों को कौन बचाएगा, ये तो भगवान ही जाने। नंबर 3, kingfisher. और हमारी इस लिस्ट में दूसरा सबसे बड़ा अनफॉरगेटेबल नाम है Vijay Malaya का। कभी इंडिया में ऐसे घर में रहता था, पर आज दर दर भागने के अलावा उसके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। और इसकी वजह है Vijay Malaya ने 9000 करोड़ रुपए का घपला किया। पर इस घपले की जड़ें 2005 में दिल्ली टू मुंबई उड़ने वाली यूनाइटेड ब्रूरीज ग्रुप के kingfisher airline बेंगलुरु से बहुत हद तक जुड़ी हुई हैं, जिसने 2007 तक 20 प्लस इंटरनेशनल डेस्टिनेशन पर लैंडिंग शुरू कर दी थी। यानी बेंगलुरु टू लंदन उड़ने वाले इस स्टार्टअप का स्टार्ट इतना अच्छा था कि कामयाबी इसके कदम चूमते नहीं थक रही थी। लेकिन दिक्कत यह थी कि कामयाबी के आसमान को तो इसने छू लिया, पर प्रॉफिट का स्वाद चखना अब तक बाकी था। और इस दौरान सीईओ Vijay Malaya ने एयर डेक्कन एयरलाइंस को भी खरीदा, जिसके चलते उसके कर्जे बढ़ते चले गए। पर उसके और उसकी टीम के कान पर जूं तक नहीं रहेंगी। और 2008 के ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस ने हालात और बिगाड़ दिए, जब पहले महंगे पेट्रोल की वजह से एयरलाइन को अपने फ्लीट कम करने पड़े, फिर एम्प्लॉइज की सैलरी के पैसे नहीं बचे। और जब तक Vijay Malaya को समझ आया कि उनके उड़ते जहाज के पंखों की खराबी बद से बदतर हो चुकी है, उनके सामने कोई रास्ता नहीं बचा था। और देखते ही देखते 2012 में directorate general of civil aviation DGCA ने बैंक्रप्सी के चलते इस कर्जे में डूबी हुई kingfisher airline का लाइसेंस कैंसिल कर दिया।
इसके बाद Vijay Malaya की हालत इतनी खराब हुई कि उसे जैसे तैसे गुजारा करना पड़ रहा था, लेकिन कर्जा चुकाना तो अब भी बाकी था। इसीलिए जब उसे पता चला कि कंसोर्टियम बैंक उससे 9000 करोड़ रुपए का कर्जा वसूलने पहुंच रही है, तो वो इंडिया छोड़कर 2 मार्च 2016 को यूके भाग निकला और इंडिया के बहुत ढूंढने के बाद भी उसका असल पता न मिलने पर इंडिया ने उसे भगोड़ा घोषित कर दिया। नंबर 4, नीरव मोदी। अब इस स्कैम का नाम आया और हम उस परिवार को बुला दें जिसने न सिर्फ पंजाब नेशनल बैंक पर उसके साथ साथ जनता को भी चूना लगाया था, तो बात कैसे बनेगी? जी हाँ, मैं नीरव मोदी और उसके परिवार की बात कर रहा हूँ, जिसके स्कैम के किस्से तो आपने भी सुने ही होंगे, लेकिन इसकी पूरी सच्चाई शायद ही आपको पता होगी, जिसका खुलासा दुनिया के सामने तब हुआ जब पीएनबी ने दस हजार करोड़ रुपए की हेराफेरी पकड़कर 2018 में एफआईआर दर्ज करवाई थी। पर यह हेराफेरी सिर्फ 2018 की नहीं थी, इसकी शुरुआत मार्च 2013 में हो चुकी थी, जब pnb bank के डिप्टी मैनेजर गोकुलनाथ शेट्टी और क्लर्क मनोज खरात को खरीदकर नीरव मोदी और उसके साथियों ने अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। और पीएनबी के ये दोनों एम्प्लॉइज नीरव मोदी को बिना किसी प्रोसीजर फॉलोअप के मुंबई की ब्रैडी हाउस ब्रांच से लेटर्स ऑफ अंडरटेकिंग यानी एलओयू इशू कर रहे थे, जिन एलओयू से नीरव मोदी दूसरी बैंक्स जैसे Allahabad bank, Union bank, Axis bank, bank of India और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से इस दावे के साथ लोन ले पा रहा था कि pnb bank उनके पैसे भरेगी। पर pnb bank को इस बारे में कुछ भी नहीं पता था और ऐसा इसलिए हो पा रहा था क्योंकि पीएनबी के दोनों करप्ट एम्प्लॉइज उनके ट्रांजैक्शंस को बैंक में रजिस्टर नहीं कर रहे थे। पर जैसा मैंने बताया, 2018 में सच सामने आने के बाद नीरव मोदी के सारे रिश्तेदार पकड़े जाने के डर से भाग खड़े हुए और एनफोर्समेंट एजेंसी के हाथ सिर्फ मोदी की छोड़ी हुई प्रॉपर्टी लगी, जिसका टोटल करके उन्होंने दो हज़ार तीन सौ बासठ करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया। पर कानून के लंबे हाथों से नीरव मोदी की प्रॉपर्टी की तरह नीरव भी ज्यादा दिन नहीं बचे और वो 20 मार्च 2019 को पकड़े गए। Number 5, Café Coffee Day. अगर आपके पास पच्चीस हजार करोड़ की कंपनी होगी तो क्या आप आत्महत्या करोगे? नहीं ना। लेकिन cafe coffee डे के मालिक ने ऐसा ही कुछ किया। पर आखिर उनको ऐसी कौन सी दिक्कत थी जिसने उनसे उनके जीने की वजह ही छीन ली? वेल, इस कहानी की शुरुआत तब हुई जब 140 साल से कॉफी ग्रो करने वाली फैमिली से निकले वीजी Siddhartha ने 1996 में एक ट्रेडिंग कंपनी खड़ी की, जिसे Amalgamated Bean Company, ABC, Cafe Coffee Day, CCD जैसे नाम से जाना जाता है। इन कंपनीज ने जल्द ही पच्चीस हजार करोड़ का टर्नओवर अचीव करके इंडिया के बिगेस्ट ग्रीन एक्सपोर्टेड कंपनी का खिताब अपने नाम किया। साथ ही आज की तारीख में ccd के पास 1750 प्लस आउटलेट्स और 200 से ज्यादा सिटीज में इसकी रेंज है, जिसमें 30,000 एम्प्लॉइज काम करते हैं। लेकिन कहते हैं ना, ज्यादा खुश होने पर इंसान ज्यादा दुखी भी होता है, और यही हुआ ccd के साथ, क्योंकि 2018 में 1777 करोड़, 2019 में 1814 करोड़ और 2020 में 2250 करोड़ का प्रॉफिट ग्रोथ होने के बाद भी कंपनी का प्रॉफिट इनके कर्जे के मुकाबले बहुत कम था। और 2017 में कंपनी के बढ़ते हुए बिजनेस पर मानो तब लगाम लग गई जब वीएस Siddhartha को टैक्स ना पे करने के लिए उन्हें दोषी ठहराते हुए उन पर साढ़े छह सौ करोड़ रुपए छुपाने का इल्जाम लगाया गया और साथ ही साथ इनकी कंपनी के 20 लोकेशंस पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रेड भी दी।
जिससे उनके रातों की नींद और दिन का चैन खोने लगा। क्योंकि जैसा मैंने बताया 2018-2020 के बीच रेवेन्यू में ग्रोथ तो था, लेकिन सर पर कर्जा ग्रोथ से छह गुना ज्यादा था। और ऐसे में Siddhartha ने अपने स्टेक रियल एस्टेट को बेचकर जैसे तैसे 2800 करोड़ रुपए जमा किए। पर यह तो उनके कर्जे का आधा भी नहीं था और बस उनकी इसी लाचारी ने उनके जीने की वजह को छीन लिया, जिसके बाद 29 जुलाई 2019 करीबन शाम सात बजे Siddhartha ने मैंगलोर सिटी के नेत्रावती नदी में कूदकर अपने आप को खत्म कर लिया। लेकिन आज भी इनकी ccd चल रही है, जिसे और कोई नहीं उनकी बीवी संभालती है और उन्होंने सही प्लानिंग और स्ट्रेटजीज के बल पर अपनी कंपनी पर चढ़े कर्जे को चुकाकर कंपनी की हालत को थोड़ा स्टेबल किया है। पर आज भी वो शान शौकत मिसिंग है जो वी एस Siddhartha ने पाई थी। अब ये सब जानने के बाद यही पता चलता है कि ये सारे बिलियनियर्स एक दूसरे से कितने अलग क्यों ना हो, पर इन सब में एक सिमिलरिटी है, वो ये कि ये सब जीरो से हीरो बनने के बाद कहीं ना कहीं ईमानदारी के रास्ते से भटक गए थे। पर क्या एक मुकाम पर पहुंचने के बाद इनका ये करना जरूरी था? आपकी क्या राय है मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।